हेलो प्रेंड्स, वेलकम टू मैं जानल, आज मैं आपके लिए साइंस की न्यू वीडियो लेके आई हूँ, इसमें आप ये देखेंगे कि किस वस्तू में या किस चीज में कौन सी असिद पाई जाती है, इसे कैसे याद रखा जा सकता है, तो पहड़ी लाइन है, सिर पर एस डाल गया, एसिद मतलब एसिटेक एसिद, सिरका में हमेशा एसिटेक एसिद पाया जाता है, सिरका में एसिटेक एसिद पाया जाता है, सेफ के धीर पर बैठा मालिक जो, सेफ के धीर पर, सेफ और मालिक, सेफ में मालिक एसिद पाया जाता है, सेफ के धीर पर बैठा मालिक के लिए और सेव करने गाई है इसके बाद नेक्स्ट अंगूर इमली संग तर्टराता रह गया घर मैं अंगूर और इमली इसमें टार्टरिक असटž पाय जाता है तो टार्टर असटपर के लिए करते हैं । इसके बाद है खटे फल अब हटो साइड पर, खटे फलों में citric acid पाया जाता है, दूद दही तुम पियो लेट कर, दूद दही तुम पियो लेट कर, दूद और धही में लेट कर शब्द का प्रयोग हमने lectic acid के लिए क्या हुआ है, तो दूद और दहीरी में lectic acid पाया जाता है घास के पत्ते में benzoic इसका मतलब है घास के पत्ते में benzoic acid पाया जाता है और यह आखरी एक लाइन है जिसमें लिखा है जैसे मूत्र में होता यूरिक का प्रॉब्लम वैसे बिच्छो चीटी में फॉर्मिक का प्रॉब्लम जैसे मूत्र में होता यूरिक का प्रॉब्लम वैसे बिच्छो चीटी में होता फॉर्मिक का प्रॉब्लम तो मूत्र में uric acid पाया जाता है और बिच्छो चीटी के काटने से हमको जलन होती है वो जलन जो होती है वो formic acid की वज़िस होती है इसने बिच्छो चीटी में कौन सा acid है formic acid पाया जाता है ठीक है तो शॉट ट्रिक को एक बर और पढ़ लेते हैं हम repeat कर लेते हैं start से sets malic acid अंगूर इमली संग टेंटराते रह गया घयर अंगूर और इमली के साथ टेंटराते घर पर रह गया मतलब अंगूर ऊ इमली में taracid है खट्टे फल अब हटोसाइट पर खट्टे फल उसमें citric acid पाया जाता है या citric acid पाया जाता है दूध दही तुम पियोलेट कर दूद और रही में लेक्टिक एसिद पाया जाता है, घास के पत्ते में बेंजोईक, घास में बेंजोईक एसिद पाया जाता है, जैसे मूत्र में होता है यूरिक का प्रॉब्लम, मूत्र में यूरिक एसिद होती है, बिच्छो चीटी में फॉर्मिक का तो है बुदिए ठाइए बॉदिती